अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कुवैत से प्रवासी को लेकर के कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट है, तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में, पूरा वीडियो देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों यहाँ पे जो पहली अपडेट है कुवैत से, आपको बता दें कि कुवैत के अंदर उन सभी प्रवासी को प्रॉब्लम हो सकता है जिसको वैक्सीन नहीं लगा है, यानी कि जो भी प्रवासी वैक्सीनेट नहीं है अभी तक वो फटाफट वैक्सीन लगाए, क्योंकि बता दें कि विश्व के अंदर कई देशों के अंदर जो कोविड नाइन्टीन ओमिक्रॉन है वो काफ़ी बुरी तरह से फैला है। इंडिया के अंदर भी कई स्टेट में पाया गया है, जिसके कारण दोस्तों बता दें कुवैत डीजीसीए की तरफ से भी अनाउंसमेंट किया गया है कि कुवैत के अंदर जो प्रवासी ऐसे ही घूमते हैं, यानी कि उनका सिविल आईडी और साथ में इम्यूनी ऐप या फिर कुवैत मोबाइल आईडी के अंदर उनका जो एप्लीकेशन है वो ग्रीन नहीं है, जिसका मतलब है कि उन्होंने अभी तक वैक्सीन नहीं लिया है, वैक्सीन कंप्लीट नहीं किया है, जिसको लेकर के दिक्कत हो सकता है। आपको जो बड़े मॉल वगैरह है या फिर किसी शॉप वगैरह में जाने में यानी कि एंट्री करने में रोक लग सकता है। अभी तक ये निर्णय फाइनल नहीं लिया गया, लेकिन बताया गया है कि जो भी प्रवासी बिना वैक्सीनेट है उन्हें ज़रूरी है कि कुवैत के अंदर दोनों वैक्सीन कंप्लीट करें और साथ में जो तीसरा बूस्टर डोज वैक्सीन है वो भी लगाएं। दोस्तों बता दें कि जो भी अगर बूस्टर डोज वैक्सीन लगाना चाहता है, अगर दोनों वैक्सीन लगाए हुए यानी कि कुवैत के अंदर उन्हें पी फाइजर या फिर एस्ट्राजेनेका वैक्सीन लगाए हुए छः महीना हो गया है, तो छः महीने के बाद आप बूस्टर डोज यानी कि तीसरा वैक्सीन भी उन्हें कह सकते हैं। तीसरा वैक्सीन जो कुवैत के अंदर मिश्रिफ है वहाँ पे जाके आप लगा सकते हैं। इसके लिए आपको अपॉइंटमेंट लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो कार्ड है या फिर सिविल आईडी है, पासपोर्ट है, उन्हें ले जा करके भी वहाँ पे आप तीसरा डोज वैक्सीन का लगवा सकते हैं। किसी को भी दोस्तों अगर किसी भाई ने वैक्सीन नहीं लगा है, अगर उन्हें लिंक चाहिए वैक्सीन के लिए रजिस्टर्ड करने के लिए, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, आपको लिंक अवेलेबल मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों कई लोगों का क्वेश्चन है कि इंडिया से कुवैत के लिए डायरेक्ट फ्लाइट या फिर फ्लाइट अवेलेबल है या नहीं है, तो आपको बता दें कि अब इंडिया से कुवैत के लिए कोई भी फ्लाइट के ऊपर प्रतिबंध नहीं लगाया गया है। आप इंडिया से दोस्तों कुवैत एयरवेज या फिर अल जजीरा एयरवेज या फिर फ्लाई दुबई का टिकट ले सकते हैं, जो कि अभी चीफ यानी कि नॉर्मल प्राइस है। पहले प्राइस थोड़ा बढ़ा था लेकिन अभी स्टेबल हो गया है। अभी कुवैत एयरपोर्ट और फ्लाइट को लेकर के दोस्तों कोई भी प्रतिबंध नहीं है। ये अच्छी बात है कि इंडिया से और कुवैत आने जाने वालों के लिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उनके साथ जो अगली अपडेट है आपको बता दें कि कुवैत पुलिस के द्वारा बताया गया है कि अभी कुवैत के अंदर जो पेट्रोलिंग है यानी कि और देशों के तरह यहाँ पे घोड़े पे भी पेट्रोलिंग किया जाएगा और साथ में जो बॉर्डर एरिया है वहाँ पे भी जो कुवैत का बॉर्डर है वहाँ पे भी जो घोड़े से पेट्रोलिंग होगा।
और साथ ही कई जगह यानी कि कुवैत में पूरी जगह से घोड़े के साथ पेट्रोलिंग की जाएगी। ये अभी तक बता दें दोस्तों कि कुवैत में घोड़े से लागू नहीं था, लेकिन अभी फाइनली कुवैत ऑफ मिनिस्ट्री की तरफ से बता दिया गया है कि ये सिस्टम भी कुवैत के अंदर लागू कर दिया जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये कुछ सिक्योरिटी गार्ड है जो कि घोड़े पे बैठे हुए हैं, पेट्रोलिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। ये कहीं पे भी शॉपिंग मॉल है या शॉप है, कहीं पे भी जा सकते हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट था सभी के लिए कुवैत से। सभी खबर देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें। दोस्तों मिलते हैं कुवैत से अगले अपडेट के साथ।